हेलो फ्रेंड्स, हम लोग क्वेश्चंस देख रहे थे Algebra के। इस वीडियो में कुछ और क्वेश्चंस देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर 42 स्क्रीन पे है और यह क्वेश्चन एग्जामिनर का बहुत ही फेवरेट है। हर बार किसी न किसी रूप में इस तरह का क्वेश्चन जरूर आता है। इस तरह के क्वेश्चन से मेरा मतलब है जिसमें इस तरह यह वाली आइडेंटिटी लगी हो। आ, याद है ये आइडेंटिटी? बहुत ही लेंडी सी थी, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सी थी। याद है तो बहुत अच्छी बात है, जिनको याद नहीं है उनके लिए मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ। यहाँ पे हमारी आइडेंटिटी थी x cube plus y cube plus z cube minus three x y Z. यही है जो पूछा गया है यहाँ पे। और सीधा सीधा इसके लिए हमें हमारे पास फॉर्मूला था, वह क्या था, x plus y plus z पूरे को मल्टीप्लाई करना है x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. लंबी है, लेकिन इसकी खास बात यह है कि हर एग्जाम में टीयर टू में खास करके जरूर आता है इसके ऊपर एक क्वेश्चन, कम से कम एक क्वेश्चन, हो सकता है दो क्वेश्चन भी आ जाए। यह आइडेंटिटी अगर अच्छे से याद है, मिस्टेक नहीं हो, यहाँ पे प्लस माइनस में स्क्वायर इधर है या इधर है, किसी भी तरह का मिस्टेक अगर नहीं होगा तभी क्वेश्चन सही बनेगा। इसकी खास बात यह भी है कि अगर थोड़ा सा भी कहीं पे मिस हुआ तो कुछ का कुछ हो जाएगा। <clears throat> अब देखो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। हमें x plus y plus z दिया हुआ है, मतलब यह दिया हुआ है हमें। X square y square z square दिया हुआ है, मतलब यह दिया हुआ है, और इसको तो निकालना ही है जो पूछा गया है। तो मतलब राइट साइड में हमारे पास एक चीज ऐसी बच जा रही है जो हमारे पास नहीं है। जब तक इसकी वैल्यू नहीं निकलेगी तब तक क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो सकता है। कहाँ से निकलेगी इसकी वैल्यू, कहाँ से निकल सकती है? इसके लिए एक और आइडेंटिटी हमें लगानी होती है, वह होता है x plus y plus z पूरे का स्क्वायर। ये किसके बराबर होता है, x square plus y square plus z square plus two times x y plus y z plus z x. इसको यूज करके हमें दूसरा टर्म मिल जाता है। देखो इसमें अब हमें x plus y plus z दिया हुआ रहता है, X plus Y plus Z यह दिया हुआ है, स्क्वायर नहीं दिया हुआ है, तो अंदर का टर्म दिया है तो उसका स्क्वायर निकाल सकते हैं। X square plus Y square plus Z square भी दिया हुआ है, तो दो चीज़ जब पता है तो तीसरी चीज़ इससे निकल जाएगी। यह क्वेश्चन बहुत ही फ्रीक्वेंटली आया हुआ है। इसमें से कोई एक टर्म निकालना होता है, है ना, जैसे अभी यह पूछा गया है हमसे, इस क्वेश्चन में हमसे जो पूछा गया है वह यह है। इसके अलावा कुछ और भी पूछा जा सकता है इसमें, इसको भी पूछ सकते हैं, इसको भी पूछ सकते हैं, इसको भी पूछ सकते हैं, इस हाँ इतना ही है। इसमें से कोई एक टर्म दिया रहता है, दो चीज़ें दी हुई रहती है, एक चीज़ होती है जो हमें इस फॉर्मूला से निकालना रहता है, एकदम सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड है यह क्वेश्चन, कुछ भी सोचना नहीं रहता है। एक फॉर्मूला, एक वैल्यू हमें इस आइडेंटिटी से निकालनी रहती है इस क्वेश्चन में, और उस वैल्यू को निकालने के बाद दूसरी वैल्यू जो चाहिए होती है वह इस आइडेंटिटी से निकलती है। ठीक है, इतना कुछ समझ गया होगा तब हम लोग सॉल्व कर सकते हैं इसको। सबसे पहले तो हमें दूसरी आइडेंटिटी को ही लगाना है। इसको लगा के हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, जो नहीं पता है उसी को निकालना है। क्या नहीं पता है हमें, यह पता है, यह भी पता है, इसको निकालना है तो निकाल दो उसको। क्या होगा, सिक्स स्क्वायर, क्या हो गया इसको, six square is equal to X square plus Y square plus Z square की वैल्यू कितनी दी हुई है, twenty plus two times X Y plus Y Z plus Z X. देखो मैं यहाँ पे इतने लंबे लंबा लिख रहा हूँ, एग्जाम में इतना लिखना नहीं रहता है, सीधा सीधा यहाँ से निकाल दोगे X Y plus Y Z plus Z X. कैसे आएगा ये, six square thirty six minus twenty divide by two, कितना हो जाएगा ये, सोलह बटा दो बराबर आठ। ठीक है, अब हमसे जो पूछा गया है आंसर जो हमें चाहिए वह किसके बराबर होगा, राइट साइड वाले पूरे के बराबर होगा ना, X cube plus Y cube plus Z cube minus three X Y Z पूछा गया है, तो ये इसके बराबर होता है। तो वो क्या है, X plus Y plus Z हमारे पास सिक्स है, मल्टीप्लाइड बाय ब्रैकेट के अंदर X square plus Y square plus Z square कितना है हमारे पास, ट्वेंटी है, और यहाँ से माइनस कॉमन ले लेंगे अगर तो यह सब कुछ प्लस में आ जाएगा ना। <clears throat> तो यही चीज़ है यहाँ पे जो निकाला हुआ है माइनस एट, यही हमारा आंसर है, six into twelve is equal to seventy two. कोई लंबा कैलकुलेशन नहीं है, कोई ज़्यादा माथापच्ची नहीं है, सारे नंबर्स पे माथापच्ची नहीं है, नंबर्स पे कुछ नहीं करना है, नंबर्स आराम से निकल जाते हैं। सारा का सारा सूचना जो हमें है इस आइडेंटिटीज़ के बारे में है। इसको सॉल्व नहीं कर सकते हुए अलजेब्रा लगा के x plus y X Y Z की अलग अलग वैल्यूज नहीं आएंगी।
और कुछ नहीं हो सकता इस क्वेश्चन में, बस इसी तरीके से यह क्वेश्चन बनेगा। इसको एकदम रट सकते हो, इसी तरह से क्वेश्चन बनता है यह। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखें, फोर्टी थर्ड क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। अब फिर से वही क्वेश्चन है, जैसा कि मैंने बताया था यह क्वेश्चन बहुत ही फेवरेट है। और यहाँ पे देखो अब हमें x, y और z तीनों की वैल्यूज दी हुई है, है ना। तो एक तरीका तो सीधा सीधा है कि x cube निकाल दो प्लस फिर y cube निकाल दो प्लस फिर z cube निकाल दो फिर minus three x y z कर दो, लेकिन यह सब करने में बहुत ही लंबा हो जाएगा क्योंकि नंबर यहाँ बहुत बड़े बड़े दिए है, छोटे नंबर के साथ यह क्वेश्चन नहीं आएगा। ऐसा नहीं आएगा कि x, y और z की छोटी छोटी सी वैल्यूज है, डालो आंसर फट से आंसर आके, ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर उसी आइडेंटिटी का यूज देखना चाह रहा है। और आइडेंटिटी क्या है हमारे पास, x plus y plus z multiplied by x square plus y square plus z square minus x y plus y z plus z x. इसी आइडेंटिटी सॉल्व करना है इसको। देखो क्वेश्चन कितना भी मिसलीडिंग लगे, करना इसी से सॉल्व है। इससे नहीं सॉल्व करोगे, मल्टीप्लाई डिवाइड प्लस माइनस करते करते सुबह हो जाएगी, नहीं होगा। देखो बिल्कुल इसी पे आ जाओ हमारे पास, सीधा सीधा देखो x plus y plus z की वैल्यू हमें मिल जाएगी, मिल जाएगी ना। और ये जो है इसको भी हम लोग स्क्वायर को कैलकुलेट नहीं करेंगे, स्मार्टली करना है इसको भी, जल्दी से जल्दी आंसर आना है इसका भी। तो इस पार्ट के लिए हम लोग अपनी दूसरी आइडेंटिटी यूज करेंगे, x plus y plus z पूरे का square is equal to x square plus y square plus z square minus two plus two होता है ना, माइनस क्यों कर रहा हूँ मैं, x y plus y z plus z x है ना। इसमें माइनस थ्री टाइम्स इसको कर दूं अगर तो ये आ जाएगा, आएगा ना, तो आ जाएगा क्या, x plus y plus z पूरे का square minus three times x y plus y z plus z x is equal to x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x आ रहा है। अगर हम लोग अब इसको कैलकुलेट करते हैं, थोड़ा सा आसान होगा, ये स्क्वायर तो हमें मिल जाएगा, सिर्फ ये टर्म अब कैलकुलेट करना होगा नंबर्स से, है ना। ये हमें स्क्वायर अलग अलग कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा, इतने सारे टर्म्स बच गए हमारे पास। तो अब देखो इसको सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं हम लोग। x plus y plus z कितना होगा, 333 प्लस 333 प्लस 334, पूरा पूरा 1000 हो जाएगा। यह 1000 का स्क्वायर माइनस थ्री।
x into Y तीन सौ तैंतीस का स्क्वायर होगा प्लस वाई जेड और जेड एक्स दोनों क्या होगा, तीन सौ तैंतीस गुना तीन सौ चौंतीस गुना दो गुना तीन सौ तैंतीस गुना तीन सौ चौंतीस कर दूं मैं। देखो एकदम यही स्मार्टली करना होगा तभी आंसर आएगा। तो ये एक हज़ार का स्क्वायर माइनस थ्री और तीन सौ तैंतीस इसमें से कॉमन निकाल देते हैं, इंटू तीन सौ तैंतीस, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, तीन सौ तैंतीस प्लस दो गुना तीन सौ चौंतीस, ठीक है। ये क्या आता है, एक हज़ार का स्क्वायर माइनस तीन गुना तीन सौ तैंतीस गुना ये एक हज़ार एक होगा, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करो, ये कितना होगा, एक हज़ार का स्क्वायर माइनस नौ सौ निन्यानवे गुना एक हज़ार एक। कोई परेशानी नहीं है यहाँ तक। तो ये क्या आ जाएगा, एक पे छः जीरो माइनस छः बार नौ, दिख रहा है ना? हाँ दिख गया सब कुछ। तो ये सीधा सीधा वन आ गया हमारे पास। तो ये दूसरा टर्म जो है, यह वाला जो टर्म था, ये पूरा का पूरा हमने कैलकुलेट किया, सीधा सीधा वन आ गया, ये वन आ गया। तब फिर इसका ये जो ये होगा वही ये पूरा होगा, है ना। और ये कितना था हमारा, एक हज़ार, मतलब ऑप्शन सी। कितना मुश्किल था, कितना आसान था। अगर सही तरीके से अप्रोच करोगे तो जल्दी आएगा, तो सही आएगा। अगर गलत तरीके से जाओगे तो लंबा होगा, आंसर तो आएगा ही, लंबा होते जाएगा। समझ में आ रहा है क्या? अगले क्वेश्चन पे आ जाए, फोर्टी फोर पे आ जाए। आहा, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है यह तो। क्या कर सकते हैं इसमें, x minus a into x minus b दिया है, वन है, a minus b plus five दिया है, जीरो है। हमें चाहिए x minus a cube plus one by x minus a cube. ये क्वेश्चन देख के सीधा सीधा पता चल जाना चाहिए कि हमें x minus a plus one by x minus a निकालना है, है ना। यह अगर निकल जाएगा तो क्वेश्चन देख के इतना सोच लेना है पहले, यह अगर निकलेगा तभी हम लोग कुछ कर सकते हैं, नहीं तो कुछ नहीं हो सकता है। ये निकालना है हमें, है ना। और one by x minus a यहाँ से क्या पता है हमें किसके बराबर है, इस इक्वेशन को यूज करो। One by x minus a किसके बराबर होगा, एक्स माइनस बी के बराबर होगा। X minus a plus one by x minus a को लिख दो मैं एक्स माइनस बी, लिख सकता हूं मैं, लिख सकता हूं ना। <clears throat> अब इसको सॉल्व करो, क्या आएगा ये? टू एक्स, हाँ इस क्वेश्चन में एक टाइपिंग मिस्टेक है, यह प्लस नहीं माइनस होगा, ये ये माइनस होगा, प्लस नहीं निकाल पाओगे, प्लस नहीं है या माइनस है, तो माइनस जब निकालना है हमें तो ये भी माइनस होगा और यहाँ भी माइनस होगा, माइनस माइनस, क्या आएगा हमारे पास, x और x cancel हो जाएगा, माइनस ए प्लस बी आ जाएगा। और इस इक्वेशन को देखो, इस इक्वेशन से माइनस ए प्लस बी कितना आता है, माइनस ए प्लस बी हमारा हो जाएगा फाइव। तो हमें मिल गया x minus ए और minus one by x minus a की वैल्यू, इसको y मान लो, मतलब y minus one by y हमें दिया हुआ है फाइव, हमें चाहिए y cube minus one by y cube. Y cube minus one by y cube, याद है फॉर्मूला, ये अलग से बताना होगा। y minus one by y पूरे का cube plus three into y minus one by y, याद आ रहा है क्या? ये कितना हो जाएगा तब, 125 प्लस 15 बराबर 140, ऑप्शन डी। कैसे आया क्वेश्चन? वही है, करना सब कुछ वही है, लेकिन सामने जो दिखता है ना, एक बार जो दिख रहा है सामने में अलग सा कुछ दिख रहा है। सारे क्वेश्चन टीयर टू में आए हुए हैं, टीयर टू में इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। आगे चले क्वेश्चन 45 को देखते हैं। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सवाल है ये तो। A square plus B square plus C square is equal to two A minus B minus C minus three, और हमें वैल्यू चाहिए ये four A minus three B plus five C. तो देखो क्वेश्चन देख के अब ये सोच लेना है कि हमें ये एक साथ तो नहीं निकलेगा इस टर्म, इस इक्वेशन से पूरा ये इकट्ठा एक साथ तो नहीं आ सकता है, क्योंकि अगर इसको स्क्वायर करते तो सोलह A square plus nine B square plus five C square आता ना, लेकिन यहाँ तो सीधा सीधा A square plus B square plus C square है, सीधा सीधा नहीं आएगा। इससे हमें कुछ और करना होगा, करना यही होगा कि ए बी और सी तीनों की वैल्यू अलग अलग निकलेगी।
ठीक है, ए बी और सी तीनों की वैल्यू अलग अलग निकलेगी। अब इक्वेशन एक वैल्यू चाहिए हमें तीन, तो इसमें थोड़ा सा कुछ कुछ लगा करके बन जाता है, मतलब तीनों की वैल्यू कुछ सिमिलर टाइप की आएगी, बहुत ज़्यादा अलग अलग नहीं आती है, या तो तीनों वन आ जाता है या तो तीनों जीरो आ जाता है इस तरह के क्वेश्चंस में, या फिर A equal to B, B equal to C इस तरह का आ जाता है। तो इसको चलो देखो कैसे होगा। ये पूरा जो है इसको लेफ्ट साइड में ले आते हैं हम लोग, A square plus B square plus C square minus two A plus two B plus two C plus three is equal to zero. ठीक है, अब ये देखो A square minus two A है, A square minus two A है, अगर यहाँ प्लस वन कर दें तो ये क्या हो जाएगा, ए माइनस वन पूरे का स्क्वायर। <clears throat> फिर क्या है, B square plus two B, अगर प्लस वन कर दें तो क्या हो जाएगा ये बी प्लस वन पूरे का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर है टू सी है, C square plus two C plus one अगर कर दें तो ये क्या हो जाता है, सी प्लस वन पूरे का स्क्वायर हो जाता है, इज इक्वल टू जीरो तो है ही। तो ये हमारा तीन जो था देखो प्लस वन यहाँ आया, प्लस वन यहाँ आया, प्लस वन यहाँ आया, तीनों तीन वन खत्म हो गया। ठीक है, बहुत ही स्मार्ट क्वेश्चन है ये, बहुत इंटेलिजेंट हो गए तभी बन पाएगा ये। तो हमें अब क्या मिल गया सीधा सीधा, ए माइनस वन पूरे का square plus B minus one पूरे का स्क्वायर, बी प्लस वन है, प्लस सी प्लस वन का square is equal to zero. अब यह भी टर्म पॉजिटिव है, यह भी पॉजिटिव है, यह भी पॉजिटिव है, तीन टर्म पॉजिटिव है या नेगेटिव नहीं हो सकते हैं। मतलब क्या है, तीनों जीरो होंगे तभी सम जीरो होगा, है ना। यह नेगेटिव नहीं हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। ये जीरो होगा, ये जीरो होगा और ये जीरो होगा, तभी टोटल भी जीरो होगा। तीनों अलग अलग अगर जीरो नहीं होंगे तो जीरो कैसे होगा। तो इसका मतलब क्या है, ए की वैल्यू हमारे पास आएगी वन, बी की वैल्यू आएगी हमारे पास माइनस वन और सी की वैल्यू भी आएगी माइनस वन। हमें ए बी और सी तीनों अलग अलग मिल गए हैं, तब इसको निकाल दो, क्या होगा, four plus three minus five, answer two आएगा हमारा, ऑप्शन ए। ठीक है, <clears throat> समझ में आ गया है। बहुत स्मार्ट क्वेश्चन था, एक बार फिर से देखो इसको, कॉपी पे लिखो तब सेट होगा। ऐसे क्वेश्चन हर बार तो नहीं आते हैं, लेकिन आते हैं कभी कभी। आगे चले, <clears throat> क्वेश्चन 46, x की वैल्यू दी है cube root of five plus two और यह कुछ कॉम्प्लेक्स सा निकालना है।
क्या कर सकते हैं इसमें? इसमें और कुछ नहीं कर सकते, सीधा कर दो ऐसा कि x के साथ टू को इधर ले आओ और क्यूब रूट ऑफ फाइव को दूसरी तरफ रहने दो, है ना। <clears throat> अब अगर क्यूब कर देंगे दोनों साइड को हम लोग तो हमारा क्यूब रूट खत्म हो जाएगा। क्यूब करने के बाद क्या आएगा, x cube minus eight minus three into two x multiplied by x minus two is equal to five. अब क्या आएगा ये, x cube minus eight minus six x square plus twelve x is equal to five. देखो अब जो चाहिए हमें माइनस सिक्स एक्स क्यूब तो है ही, माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर भी हो गया, प्लस ट्वेल्व एक्स भी हो गया, इस फाइव को इधर ले आओ तो माइनस थर्टीन भी हो जाएगा। X cube minus six x square plus twelve x minus thirteen is equal to zero. ठीक है, इसमें भी इस पॉलिनोमियल से अगर स्टार्ट करोगे, अगर यहाँ से स्टार्ट करने की कोशिश करोगे तो समझ में आने में थोड़ी दिक्कत होगी, क्योंकि इसको फिर देख के समझना होगा कि यह x minus two का क्यूब में ही इस तरह के टर्म्स आएंगे। यहाँ से स्टार्ट मत करो, उल्टा आ जाओ ना, इधर से माइनस टू ले लो, क्योंकि इसके अलावा कुछ कर ही नहीं सकते हैं। क्यूब हमें चाहिए भी, एक्स क्यूब भी आ रहा है यहाँ पे, तो क्यूब चाहिए भी, और टू को इधर लाए बिना क्यूब अगर कर दोगे तब तो ये बड़ा ही अजीब सा रह जाएगा। क्यूब रूट ऑफ फाइव है, कभी फाइव का टू बाई थ्री पावर आएगा, कहीं फोर बाई थ्री आएगा, और सब कुछ नहीं कहना है। टू को एक तरफ ले आओ और क्यूब रूट ये सर्ड जो है ना इसको ख़त्म करने की कोशिश करो, तो आंसर भी हमारा निकल गया। आते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग, क्वेश्चन फोर्टी सेवन। आहा, देखो बहुत स्मार्ट क्वेश्चन है। हमें जो दिया है a square plus b square plus c square is equal to a b plus b c plus c a. क्या कर सकते हो इसमें? <clears throat> क्या लग रहा है क्या किया जा सकता है इसमें? सोचो, समझ में नहीं आ रहा है। देखो इसको सीधा सीधा पहले टू से मल्टीप्लाई कर दो, क्या आएगा हमारे पास, two a square plus two b square plus two c square is equal to two a b plus two b c plus two c a, है ना। क्यों किया ये मत पूछना, क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ऐसा करना पड़ रहा है इसमें। अब सब कुछ को लेफ्ट साइड में ले आओ, तो क्या आता है, two a square plus two b square plus two c square plus two a b plus two b c plus two c a, minus होगा ना, इज इक्वल टू जीरो, तीनों साइन यहाँ माइनस है। <clears throat> ठीक है, अब ये देखो माइनस टू ए बी है तो ए माइनस बी पूरे का स्क्वायर इसमें से बन जाएगा। कैसे बनेगा, A square plus B square minus two A B से, मतलब एक ए स्क्वायर यहाँ से लिया, एक बी स्क्वायर यहाँ से लिया, माइनस टू ए बी यहाँ ले लिया। फिर उसी तरह से इसको देखो माइनस टू बी सी है तो ये बी माइनस सी पूरे का स्क्वायर बन जाएगा। कैसे बचना है, बी स्क्वायर लग जाएगा, सी स्क्वायर लग जाएगा। देखो बी स्क्वायर अब हमारा खत्म हो जाएगा, एक बी स्क्वायर इसमें आ गया, एक बी स्क्वायर इसमें आ गया, सी स्क्वायर एक लग गया, माइनस टू बी सी तो लग ही गया, प्लस हमारे पास क्या बचा है, एक ए स्क्वायर प्लस एक सी स्क्वायर और माइनस टू ए सी, ये ए माइनस सी पूरे का स्क्वायर है, इज इक्वल टू जीरो। और फिर से वही बात है कि तीन पॉजिटिव या टर्म्स हैं, एक दो और तीन, तीनों टर्म्स हमारे पास जो है पॉजिटिव है और तीनों के सम को जीरो आना है। ऐसा तभी हो सकता है जब तीनों अलग अलग जीरो हो, मतलब a minus b is equal to zero है, b minus c is equal to zero है, c minus a is equal to zero है, मतलब a is equal to b, b is equal to c, c is equal to a, तीनों अब बराबर है, तीनों बराबर है मतलब a is मतलब <clears throat> ये टू ए बटा ए आ जाएगा, जो कि हो जाएगा आंसर टू, ऑप्शन बी। इस पर कोई आइडेंटिटी नहीं लग रही थी, इसमें कोई फॉर्मूला नहीं लग रहा था, इस पर बस स्मार्टनेस चेक हो रहा है। क्वेश्चन फोर्टी एट देखते हैं, ये भी वैसा ही है, इसमें भी कोई आइडेंटिटी नहीं लगनी है। <clears throat> हमें जो दिया है A B plus B C plus C A equal to zero, इसको राइट साइड में अगर लाएंगे तो माइनस ए सी हो जाएगा, ठीक है। और ये देखो ए सी जहाँ पे है माइनस ए सी है, उसके साथ बी स्क्वायर है, तो बी स्क्वायर ऐड कर दो दोनों तरफ, B square plus A B plus B C is equal to B square minus A C. और इधर लेफ्ट साइड में देखो अब बी कॉमन ले सकते हैं, क्या आएगा ए बी और C, A plus B plus C is equal to B square minus A C. ठीक उसी तरह से A into A plus B plus C क्या हो जाएगा, ये A square minus B C और C into A plus B plus C किसके बराबर होगा, C square minus A B, ठीक है ना। हमें इन तीनों का रेसिप्रोकल को ऐड करना है, मतलब one by A plus B plus C को तो कॉमन ही ले लो, तीनों में है, one by A plus one by B plus one by C, ये आएगा is equal to A plus B plus C, तो यह है ही, अंदर क्या आएगा B C plus C A plus B C C A A B, और नीचे क्या आएगा ए बी सी। ठीक है, ये ऊपर वाला जीरो दिया हुआ है हमें, A B plus B C plus C A equal to zero है, मतलब सब कुछ मिल करके zero, option A. Clear, no problems at all. Question 49, इसके फैक्टर्स निकालने हैं। देखो इसको तो आराम से ऑप्शन से भी मिला सकते हो, ऑप्शन से अगर मिलाएंगे तो ज़्यादा आसान होगा। देखो यहाँ पे हमें लास्ट में माइनस एट चाहिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एट आएगा, आ सकता है यहाँ पे। इन दोनों को भी करेंगे तो माइनस एट आ रहा है, इन दोनों को भी करेंगे तो माइनस एट आ रहा है, इन दोनों को करेंगे तो माइनस एट नहीं आएगा, माइनस वन आ जाएगा, तो डी एलिमिनेट हो गया। ठीक है, और क्या है, ए स्क्वायर तो सब में आ ही रहा है, प्लस फोर बी स्क्वायर चाहिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से प्लस फोर बी स्क्वायर आएगा, minus two B into minus two B, इन दोनों में भी आ रहा है plus two B minus two B, two four B square आ रहा है, इसमें भी फोर बी स्क्वायर आ रहा है प्लस में। ठीक है, प्लस फोर बी भी चाहिए, फोर बी कैसे आएगा, देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, इसको और इसको, क्या आएगा प्लस एट बी, और इस दोनों को करेंगे तो आएगा minus four B, eight B minus four B is equal to four B आ जा रहा है। इसमें देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस फोर बी आएगा और इन दोनों को करेंगे तो माइनस एट बी आएगा, मतलब माइनस एट बी इसमें आ जाएगा, माइनस फोर बी आ जाएगा, जो तो यह नहीं होगा। और इसको अगर देखो minus B minus four plus four B और माइनस फोर बी प्लस टू मतलब माइनस एट बी, दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस फोर बी आ जाएगा, तो यह भी नहीं होगा, हमारा आंसर ऑप्शन ए होगा। ठीक है, इससे समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आ रहा है तो देखो इसको प्रोसेस कैसे फैक्टराइज करेंगे। <clears throat> हमें दिया हुआ है A square plus four B square plus four B minus four A B minus two A minus eight. अब इसमें देखो ए स्क्वायर ये प्लस टू बी पूरे का स्क्वायर है, तो a plus two be का अगर स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, two into a into two b, है ना। तो ये ये आएगा फोर ए बी आएगा, तो इस फोर ए बी को पहले ले लो, माइनस फोर ए बी। इसके बाद क्या बचा है, four b plus two a minus eight. तो ये क्या आया है, ए माइनस टू बी पूरे का स्क्वायर आया है, प्लस इसमें देखो आ रहा है a minus two b, two अगर कॉमन ले ले, टू अगर कॉमन ले लें तो ए माइनस टू बी आ रहा है यहाँ भी माइनस एट, ठीक है। अब हमारा ए माइनस टू बी में एक पॉलिनोमियल यह बन गया है, तो ए माइनस टू बी को मान लो, let a minus two b is equal to y, ठीक है। अब जो है हमारा क्वेश्चन, यह y में एक पॉलिनोमियल बन गया है। क्या पॉलिनोमियल है हमारे पास, y square plus two y minus eight. इसको फैक्टराइज करना तो आता है, y minus four, y plus four into y minus two, यही आएगा ना, तो यही हमारा आंसर भी हो जाएगा। ए वाई के जगह ए माइनस टू बी रख दो, अब क्या आ जाएगा, a minus two b plus four multiplied by a minus two b minus two. Sign उल्टा कर दिया क्या मैंने? तो ऑप्शन ए हमारा हो जाएगा आंसर। यह हमारा पचासवां क्वेश्चन है, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। देखो इसमें क्वेश्चन को देखो और समझो, इसमें कुछ नहीं कर सकते सिवाय एलसीएम लेने के। एलसीएम लेने के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है इसमें। तो हम लोग ऐसा करते हैं कि पहले दो टर्म को पहले कैलकुलेट कर लेते हैं, एलसीएम लेके ही करना होगा और कुछ नहीं कर सकते, फिर उसमें तीसरा टर्म को ऐड कर देंगे। पहला दो टर्म का जब एलसीएम लेंगे तो डिनोमिनेटर में क्या आएगा, A square plus a x plus x square multiplied by a square minus a x plus x square, और ऊपर क्या आ जाएगा, a square minus a x plus x square minus a square minus a x minus x square. A square और एक्स स्क्वायर दोनों कैंसिल हो जाएगा, ऊपर क्या बच जाता है हमारे पास, माइनस टू ए एक्स, और नीचे देखो a square plus x square एक टर्म है, a square plus x square है, प्लस ए एक्स और माइनस ए एक्स, मतलब क्या है, a square plus x square पूरा का स्क्वायर माइनस ए एक्स का स्क्वायर आएगा।
क्या आएगा, minus two a x divide by a four plus x four plus two a square x square minus a square x square. ये किसके बराबर आ गया यह, minus two a x divide by a four plus x four plus a square x square. देखो इसके बराबर आ गया, इसका नेगेटिव है यह आ रहा है ना, दोनों को ऐड करेंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा जीरो, ऑप्शन डी। ठीक है, और क्वेश्चंस हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे।